तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा सैमसंग गैलेक्सी M55 के बारे में। तो सैमसंग गैलेक्सी M55 को और एक सर्टिफिकेशन साइट में देखा गया और कुछ चीज़ें यहाँ पर कंफर्म हो चुका है जो आप लोगों को सैमसंग के M55 में देखने को मिलेगा। अगर रही बात 2024 में, तो मैं आप लोगों को बिल्कुल भी रिकमेंड करूंगा कि आप लोग सैमसंग के ए सीरीज़ का स्मार्टफोन ना लेके सैमसंग के एफ सीरीज़ और सैमसंग के एम सीरीज़ का स्मार्टफोन परचेस कीजिए, जिसमें आप लोगों को अच्छा वैल्यू मिलता है, प्राइस के हिसाब से स्मार्टफोन भी ठीक रहते हैं और ओवरऑल अगर आप लोग स्पेसिफिकेशन देखेंगे तो सभी कुछ आप लोगों को एम सीरीज़ और एफ सीरीज़ में परफेक्ट यहाँ पर मिलता है। तो इसलिए मैं एम सीरीज़ और एफ सीरीज़ हमेशा प्रेफर करता हूँ, क्योंकि 2023 के बाद सैमसंग के ए सीरीज़ का ना स्मार्टफोन उतना पॉपुलर नहीं रहा है और लोग भी आजकल उतना सैमसंग के ए सीरीज़ के स्मार्टफोन पसंद नहीं कर रहे हैं। यही एक मेन रीज़न है मेरा कहना कि क्या आप लोग सैमसंग का एम सीरीज़ या फिर सैमसंग का एफ सीरीज़ को परचेस करेंगे। सैमसंग गैलेक्सी M55 को सर्टिफिकेशन साइट में देखा गया है और बताया जा रहा है कि फेब के एंड तक ये स्मार्टफोन लॉन्च हो जाएगा। बताया जा रहा है कि सैमसंग के M55 में आप लोगों को क्वालकॉम का Snapdragon 7s Gen 1 का प्रोसेसर मिलेगा। हालांकि ये प्रोसेसर थोड़ा पुराना है, लेकिन अगर आप लोग ओवरऑल परफॉर्मेंस को देखेंगे तो काफ़ी बेहतर परफॉर्मेंस ये प्रोसेसर यहाँ पर प्रोवाइड करता है। तो प्रोसेसर मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छा है और भले एक साल डेढ़ साल पुराना प्रोसेसर है, लेकिन लोगों को पसंद आएगा, क्योंकि लोग चाहते हैं कि सैमसंग अपने स्मार्टफोन में क्वालकॉम का प्रोसेसर यहाँ पर इस्तेमाल करे। और सैमसंग ने अपने M55 में क्वालकॉम का Snapdragon 7s Gen 1 का प्रोसेसर इस्तेमाल करेगा, जो मेरे ख्याल से उस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से काफ़ी बेहतर रहने वाला है। 6.67 इंच का 1080p super AMOLED plus screen आप लोगों को मिलेगा सैमसंग के M55 में, जिसमें आप लोगों को 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिल जाएगा। एंड्रॉयड का 14 मिलेगा विद सैमसंग के वन you आई 6 के साथ और ये प्रॉपर सैमसंग का वन you आई 6 रहेगा। हालांकि ये स्मार्टफोन में आप लोगों को साइड माउंटेन फिंगरप्रिंट का स्कैनर मिलेगा या फिर इन डिस्प्ले, ये कहना अभी थोड़ा गलत होगा क्योंकि सैमसंग हमेशा से अपने एम सीरीज के स्मार्टफोन में साइड फिंगरप्रिंट ही दिया है। उम्मीद करते हैं कि M55 में आप लोगों को डिस्प्ले में फिंगरप्रिंट का स्कैनर यहाँ पर प्रोवाइड करे। सैमसंग गैलेक्सी M55 में आप लोगों को मिलेगा 6000 मिली एम्पियर की बैटरी, लेकिन इस बार एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि सैमसंग के M55 में आप लोगों को मिलेगा 45 वाट का एक चार्जर, आप लोगों को अलग से लेना पड़ेगा, मतलब सपोर्टेड रहेगा 45 वाट। तो ये मेरे ख्याल से काफ़ी सही सैमसंग ने काम किया है कि आप लोगों को 45 वाट का चार्जर यहाँ पर प्रोवाइड प्रोवाइड तो नहीं, एटलीस्ट सपोर्टेड देगा। अगर आपको लेने का इच्छा है तो डेफिनेटली आप 45 वाट के चार्जर को ले सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा काम सैमसंग ने किया है कि आप लोगों को M55 में 45 वाट का चार्जर सपोर्टेड दिया है। अगर हम लोग बात करते हैं A55 की, तो A55 का भी सर्टिफिकेशन निकल के सामने आया था और उसमें बताया गया था कि A55 25 वाट के चार्जर को ही सपोर्ट करता है, यानी कि A55 25 वाट के चार्जर ही सपोर्ट करेगा, 45 वाट नहीं करेगा। तो ये सैमसंग के एम सीरीज़ के फैंस के लिए काफ़ी अच्छा है कि M55 में आप लोगों को 45 वाट का चार्जर सैमसंग देने वाला है। 108 मेगापिक्सल का कैमरा होगा, बैक साइड में ट्रिपल कैमरा का सेटअप रहेगा और सेल्फी के लिए आप लोगों को 32 मेगापिक्सल का सेल्फी यहाँ पर सैमसंग देगा।
ओवरऑल अगर देखा जाए तो फ़ोन काफ़ी परफेक्ट है। आठ जी बी के साथ दो सौ छप्पन जी बी का आप लोगों को ऑप्शन मिलेगा। जहाँ तक लग रहा है कि आपको एक ही ऑप्शन सैमसंग इस स्मार्टफोन में देने वाला है। प्राइसिंग की बात करें तो लगभग बत्तीस हज़ार के आसपास इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग रहेगा। मेरे ख्याल से बत्तीस हज़ार के प्राइसिंग में सैमसंग आप लोगों को पता है कि तीन चार हज़ार रुपये इसका डिस्काउंट देगा ही स्कीम या अपग्रेड ऑफर की तरह। तो आप लोग वेट कीजिए, फ़ोन काफ़ी धमाकेदार यहाँ पर होने वाला है। अगर पच्चीस छब्बीस में ये स्मार्टफोन आने लगे तो मेरे ख्याल से इससे अच्छा और क्या ही हो सकता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल में अगर आप लोग पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जितना हो सके उतना शेयर कीजिए ताकि बाकी लोगों तक ये वीडियो पहुँच जाए। Thank you so much.